आज हम हमारे लॉडर अटेच्में इससे आपको इंट्रिवूस कराना चाहेंगे ये सौन अली का स्थार्ट है टर्वो चार्ज जिस पे हमारा ये अटेच्मेंट लगा हुआ है लॉडर इसमें ये फ्लेंडर लगे हुए है जो कि स्रीनात कंपनी के है स्रीनात राज़कोट में सिक्वेटेट है और इसमें ये पिन दी हुई है जो कि 30 mm है 30 mm इनकी मौटा ही है ग्रीज पे नहीं है और इसमें जो ये फिलर खड़े करें गए है तो इसमें ये 8 mm मौटी प्लेट से बना हुआ है आठ मौटी प्लेट से ये सिक्वेडस कड़े हुए है और इसकी ये भूम है जो की छे म Baptist अपी प्लेट से बनाई गई है इसमें स्लेंडर में आपको 45 mm मौटा 40 mm मौटी राड़ है इसकी और ये जो स्लेंडर दी हुए है इनमें 40 mm मौटी रोड दी हुई है, इस पूरे लॉडर में 30 mm की पिनों का यूज किया गया है, 30 mm मौटी पिन यूज की गई है, इसमें हमारी ये बकेट है, जो की साड़े 5 फिट लंबी है, दाइफिट चौड़ी है, 30 इंची चौड़ी है, इसमें गहरा ही है आपकी इसमें दाते दियुए है, चे दाते दियुए है आना आपको, ये बड़ वाल कंपनी का कंट्रोल वल लगा ये ये इसमें ये कंट्रोल वल दिया गया है, और ये इतन की लाइन दियुए है, इतन, यह बैस्ट कमपनी है बहुत अच्छी कोलिटी की लाएन हैजिक अर्इसको हमने टेक्टर के पंप से अचैट्ल किया हुआ है जो कि इसका ऐल सब्सक्रों अचैटर रहाईगा प्लेट से बना हुआ है यह इसमें सपोर्टे दी गई है इसमें बोल्ट पीवीएश के बोल्ट यूज की गई है अरून एक्रो इंड्रेश्टी विदीशा एमपी मॉडल 2019 है यह हमारे कॉंटेक्ट नंबर दी गया है कम्पनी के अगर आपको लगवाना है तो आप इन नंबरों पर कॉंटेक्ट कर सकते हों